भारते जंदा पार्टी से बगावत कर चुनावी मैदान में उत्रे भाजपा के MLC लालू प्रसाद यादों से मुलाकात करते हैं हम बात च्छपड़ा से MLC के चुनाव जीते सच्टारंद राय की कर रहे हैं च्छपड़ा से चुनाव जीतने के बाद चर्चा काफी तेज हो गई कि सच्टारंद राय भाजपा छोड़ देंगे लेकिन अभी तक उन्होंने फैसला नहीं लिया है उनका मानना है कि आने वाले दिनों में जो लोग सभा के चुनाव हैं उस समय फैसला किया जाएगा लेकिन जैसा ही वह लालू प्रसाद यादों से मिले भाजपा निताओं के अंदर हरकत शुरू हो गई और बगावत का सुरू उन्होंने जो भाजपा को दिखाया है बगा समस्या बेचैनी सी हो गई अब उसके बाद भाजपा के बड़े भुमिहार नेताओं को उनके यहां भेजा गया है उन्हें मनाने के लिए मुलाकात करने के लिए आपको पता ही होगा सच्तानंदराय और गिराज सिंग दोनों लोगों की मुलाकात हुई है तकि सच्तानंद चुनाओ समीती की बैठा कोई जिसमें गिराज सिंग की भी मौजूदगी दिखाई गई और जब गिराज सिंग मौजूद रहें इसके पहले जितने बैठा कोई थी उसमें गिराज सिंग मौजूद नहीं रहते थे लेकिन इस पार मौजूद रहें तो साफ है कि भाजपा के अंदर मन्थन चल रहा है और भाजपा मन्थन की दौर से गुजर रही है कि गिराज सिंग और जो भूमिहार नेता हैं उनको भी चुनाओ समिती सहीत अन्य जगहों पर जगह देना होगा इसले कि लालू प्रसाद्यादों की तरफ सिफ्ट होते समाज को देखते हुए भाजपा के अंदर बेचैनी शुरू हो गई है और ये बेचैनी साप और पर दिखाई दे रहा है सच्तानाद राय से मुलकात करना गिराज सिंग का कहीं ने कहीं सब कुछ बया कर रहा है अब फिर से जब मुलकात हुई है तो बाचीत भी हुई होगी इन सभी मुद्दो को लेका लेकिन सच्तानाद राय मानने वाले नहीं है उन्होंने पहले ही अपनी बातों को रखा है और हर बार एक ही बात को उन्होंने रखा है बगावत का जो स्वर हुआ उसको कहीं न कही भारतिय जनता पार्टी को तबज्यो देना ही होगा अब ऐसे में देखना यह होगा कि जिस पकार से भारतिय जनता पार्टी के खिलाप उन्होंने जो बड़ा बयान दिया है उन्होंने जो बड़ी बात कही है उसको लेकर अब गीराज सिंग से उनकी मुलकात और तमाम बड़े नेताओं से मुलकात शुरू हो चुकी है ऐसे में सच्टनांदराय को मनाने की कवायत भी काफी तेज होती हुई दिखाई दे रही है अगर पत्रकाजिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहता नहीं तो जॉइन बटन दबा दी पेटियम नमबर नोटकली 9386816700